Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ को डिस्कस करते हैं कि इससे कैसे प्रीलिम्स से क्वेश्चन फ्रेम होगा और पर्टिकुलर मेंस से कैसे क्वेश्चन फ्रेम होगा। मंडे टू फ्राइडे हम एक आंसर राइटिंग भी करते हैं। तो चलिए पहले एनालिसिस का पहला ओवरऑल सेक्शन देख लेते हैं, पूरे न्यूज़पेपर का एनालिसिस। महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा बारिश हुई, लैंडस्लाइड हुआ, साठ लोग मारे गए। एनजीटी ने अभी बोला था कि फायर क्रैकर बैन होंगे, तो किसी ने पिटीशन डाली थी कि नहीं होने चाहिए, बट सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दी। अरावली फॉरेस्ट के बारे में हम पढ़ेंगे यहाँ पर से। नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के बेसिस पे एक पर्सन, एक जर्नलिस्ट को जो है पहले अरेस्ट किया गया था, फिर बाद में रिलीज किया गया, इसको जानेंगे। एक स्कीम जानेंगे जो कि आप अपने UPSC मेंस में, जनरल स्टडीज़ पेपर टू में और थ्री में एग्रीकल्चर में यूज़ कर सकते हो इस एग्जाम्पल को। ई वी हंड्रेड कैंपेन है क्या, ये किसके द्वारा चलाई गई है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के प्रीलिम्स फैक्ट में, राइट। एडिटोरियल डिस्कस करेंगे जिसमें माइक्रोप्लास्टिक करेंगे। माइक्रोप्लास्टिक का आज UPSC मेंस का बहुत बड़ा इशू हम डिस्कस करने वाले हैं। और दूसरा हम जानेंगे जो है बायोसेंट्रिक क्या होता है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में जानेंगे और इतना कंप्लीट डिटेल हम डिस्कस करने वाले हैं। नाउ सबसे पहले आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, डेली के बेसिस पर UPSC मेंस क्वेश्चन मिलेंगे और उसके जो हमारे पेड यूज़र आंसर राइटिंग करते हैं इंग्लिश और हिंदी माध्यम में, ये भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आज डेली के बेसिस पर क्वेश्चन आपको यहीं पर मिलते हैं। अगर आप चाहते हैं pr publication के पेड कोर्सेज को ज्वाइन करना तो yearly plan ज्वाइन कर सकते हैं। फोर नाइन्टी नाइन का daly current affair के notes, daily answer writing, N C E R T six twelfth के नोट्स, ये सब। बाकी अगर आप तीनों प्लान एक साथ लेते हैं जिसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, UPSC CSAT का वीडियो भी मिलेगा, नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ उसका प्लान होगा। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay, फ़ोन पे, पेटीएम कर सकते हैं। जो भी अमाउंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेव नंबर पर व्हाट्सएप करनी है। नाउ सबसे पहली जो न्यूज़ है थोड़ी सी अनफॉर्चुनेट है, sixty killed as rain pounds Maharashtra, land slip हुई, उनपचास लोग मरे। मतलब एक ही जगह ऐसा नहीं हुआ कि साठ ही लोग मरे, कहीं पंद्रह लोग मर रहे हैं, कोई तेरह लोग, पर महाराष्ट्र में ही ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं। At least sixty percent have been killed in landslip triggered by the intense rain in the western Maharashtra and the coastal Konkan region में यहाँ पर मानसून आने की वजह से हुआ। अब बात ये आती है कि यार ठीक है, महाराष्ट्र में जब भी मानसून आता है ऐसा है, और ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप क्यों नहीं किया गया। मैं सबसे पहला रीज़न तो आपको ये बताऊंगा कि अभी भी जो महाराष्ट्र, मुंबई आपको एरिया पता होगा, दिल्ली और मुंबई का एरिया ऐसा था जहां पर ब्रिटिश का सबसे ज़्यादा कंट्रोल रहा था, तो उन्होंने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर वैसा ही बनाया। तो पुराने सीवेज ट्रीटमेंट हैं, वेस्ट मैनेजमेंट है, ड्रेनेज सिस्टम पुराना है बहुत ज़्यादा, तो कहीं ना कहीं अपग्रेड करने की ज़रूरत है अभी मुंबई को, राइट। प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है जिसकी वजह से ड्रेनेज सिस्टम ब्लॉक हो जाता है, ये भी एक रीज़न है। देखो अब लैंड स्लिप हो रहा है तो आप कहोगे यहाँ पर से क्या मतलब, पानी भर जाता है, लैंड स्लिप होना ही है, राइट। आपके जो भी ऐसे लोग हैं जो पहाड़ों में रहते हैं वो समझ नहीं पाएंगे क्योंकि पहाड़ों में उबड़ खाबड़ ज़मीन होती है। प्लेन्स में एक जगह भी ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं हुआ तो ये पानी कहीं भी माउंटेन में जितने भी ये एरिया होता है जहाँ पर भी सॉइल वाला एरिया है जहाँ तक पानी पहुँच सकता है तो लैंड स्लिप होने के चांसेस हैं। तो क्वेश्चन कैसे पूछ सकते हैं, इससे मैं एक बार क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, बाकी आपको मैंने रीज़न बता दिया है, राइट। तो पहली न्यूज़ से क्वेश्चन कैसा आ सकता है नाउ आपको ये मिलेंगे प्राइवेट करंट नोट्स में। तो how question can be asked from first news. देखो क्वेश्चन है why are Mumbai rain so disastrous despite the thousand crore spent, discuss the problem plaguing Mumbai urban drainage system. वही है यार, ब्रिटिश एरिया का है, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं है, आ, कोई स्कीम लाई जाती है तो अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं हो रही है, तो ये पूरे इसके रीज़न हैं। चलिए अब बात करते हैं सेकंड न्यूज की। Supreme Court uphold NGT ban on fire crackers. अब हुआ क्या, एनजीटी ने पिछले वर्ष भी बोला था कि आ, फायर क्रैकर्स जहां पर भी एयर क्वालिटी इंडेक्स अच्छा नहीं है वहां पर फायर क्रैकर्स आप क्या करोगे, नहीं जलाओगे। अब इस पर हुआ क्या, एनजीटी ने तो बोला था बैन हो जाएगा, बट इस पर बहुत सारी पिटीशन डाली गई सुप्रीम कोर्ट में, बोला कि एनजीटी ऐसा कैसे कर सकती है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला एनजीटी ऐसा कर सकती है बिल्कुल भी, ठीक है। तो इससे पहले कि जो सुप्रीम कोर्ट ने है जो पिटीशन को डिसमिस कर दिया और बोला कि जहां पर एयर क्वालिटी पुअर है और या अबव कैटेगरीज वाले होंगे वहां पर फायर क्रैकर बैन ही रहेंगे, जो कि मैं कहूँगा एक अच्छा डिसीजन है। बट न्यूज़ इंपॉर्टेंट है आ, किसके लिए, एनजीटी के लिए। एनजीटी के लिए मैं लगभग लगभग एक महीने में पंद्रह दिन आपको बताता ही हूँ। मैं आपसे यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पूछूंगा कि एनजीटी का एक्ट कौन सा आता है, ठीक है। तो मैं आपको बता भी देता हूँ। चलो, एनजीटी 2010 के एक्ट के बेसिस पर बना है। जितने भी इन्वायरमेंटल क्राइम्स होते हैं वो एनजीटी देखता है, राइट। अब 10 से एक महीने में हम 15 दिन करते हैं तो कहीं ना कहीं रिवीजन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट यहाँ पर एक नया इस न्यूज़ से हम क्या एक्सट्रैक्ट करेंगे, एयर क्वालिटी इंडेक्स, जो कि 2-3 महीने में नहीं किया था। नाउ एयर क्वालिटी इंडेक्स को देख लेते हैं। Prelims general studies paper 3 environment में पूछा जाएगा। 6 6 कैटेगरी के एयर क्वालिटी इंडेक्स होते हैं। देखो good, satisfactory, moderately polluted, poor. अब यहाँ पर देखो पुअर, वेरी पुअर और सीवियर, तीन कैटेगरी आती हैं और इन कैटेगरी में कोई भी एरिया आएगा तो वहां पर फायर क्रैकर्स ना ही बेचे जाएंगे ना ही जलाए जाएंगे, राइट। और ये डेली होता है, एयर क्वालिटी इंडेक्स कैलकुलेट किया जाता है 8 मेजर एयर पॉल्यूटेंट के बेसिस पर। सबसे पहले ग्राउंड लेवल का ozone, P M ten, P M two point five, carbon monoxide, C O, जिसमें ऑक्सीजन से ज़्यादा घुलने की, हमारे ब्लड में घुलने की 200 से ज़्यादा गुना टेंडेंसी होती है। यानी कि एक तरफ कार्बन मोनोऑक्साइड होगी जो आपकी ऑटोमोबाइल से निकल रही है, एक तरफ ऑक्सीजन होगी। अब हमको चाहिए ऑक्सीजन, तो कार्बन मोनोऑक्साइड ऑक्सीजन को रोकता है हमारे ब्लड में डिजोल्व होने से, सोचो कितना ज़्यादा हार्मफुल है carbon monoxide. Sulphur dioxide acid rain में, nitrogen dioxide, ammonia, tear gas है, अमोनिया, लेड है, राइट। अपडेट पॉइंट बता देता हूँ, 2014 में one number one colour one description start किया गया था, जिसमें ये सब एट पॉल्यूटेंट के बारे में बताया जाता था। इसको डेवलप किया है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने in consultation with IIT Kanpur, और एयर क्वालिटी इंडेक्स इस बेसिस पर चेक की जाती है, राइट। कैटेगरी छः हैं, एयर पॉल्यूटेंट आठ हैं। नाउ टोक्यो में ओलंपिक्स शुरू हो चुके हैं। मैरी कॉम और हरमनप्रीत जो सिंह हैं वो अभी इंडियन एथलीट परेड में कंटिंजेंट ये आगे इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, राइट। तो टोक्यो ओलंपिक के बारे में, हालांकि ओलंपिक से UPSC में तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन नहीं आती, बट आपकी जो पीसीएस के एग्जाम होते हैं, सोच लो चार से पाँच, तो हर दिन का देख लेना कौन जीता, इंडिया ने कितने गोल्ड मेडल जीते, कितने सिल्वर जीते। पीसीएस के लिए आप पढ़ रहे हैं तो वो आप करेंगे। पार्लियामेंट मानसून सेशन चल रहा है, पेगासस के बारे में ही बातें की जा रही हैं। पेगासस एक स्पाईवेयर है, इजरायली कंट्री ने बनाया है, एनएसओ ग्रुप ने, राइट। और ये जो पेगासस स्पाईवेयर होता है वो जनरली पेगासस जो एनएसओ ग्रुप है वो गवर्नमेंट को बेचती है, जैसे जो भी सॉवरेन गवर्नमेंट होती है, भारत को, जापान को, रशिया को पेगासस बेचा जाता है एनएसओ ग्रुप के द्वारा। अब इसराइल के पैनल में भी बात की जा रही है कि पेगासस का मिसयूज़ किया जा रहा है, और इंडिया में भी पार्लियामेंट में पेगासस का यूज़ किया जा रहा है कि गवर्नमेंट अभी हमारे जो है राइट टू प्राइवेसी को भी वायलेट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर मानसून सेशन चल रहा है। एपेक्स कोर्ट सेज, अब यहाँ पर से क्या आ सकता है बट क्वेश्चन में यहाँ पर से पेगासस आ सकता है। अब पेगासस डेली हम करवा चुके हैं, पेगासस क्या होता है, पेगासस का दूसरा नाम क्या होता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना। हम पाँच दिन से लगातार इसका रिवाइज कर रहे हैं। ये नई न्यूज़ है, apex court says Aravalli forest land encroachment will be cleared. Aravalli forest land लोगों को हटाया जा रहा था, बट ये एनक्रोचमेंट अभी हट जाएगा ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला। नाउ अरावली फॉरेस्ट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं यहाँ से। About Aravallis, Aravallis of north western India, one of the oldest fold mountain of the world. Fold mountain है ये एक तरीके से 300 मीटर से 900 मीटर तक फैले हुए हैं। आ, ये Gujarat to Delhi, spanning Haryana, Rajasthan, Gujarat and Delhi, 692 kilometre. Mountains are divided into two ranges. यहाँ पर संबार सिरोही रेंज है और दूसरा संभाव संबार खेतरी रेंजेस है, ठीक है। कहाँ? राजस्थान में, where the extension is about 560 kilometre. तो अब यहाँ पर जो अलावरी ये अरावली के माउंटेन हैं, इनकी दो रेंजेज हैं यहाँ पर, ठीक है। ये चीज़ याद रखना, संभार सिरोही रेंज और संभार खेतरी रेंज, ये ज्योग्राफी में आपसे पूछा जाएगा, राइट। ये फोल्ड माउंटेन्स हैं of which rocks are formed primarily of folded crust when two convergent plates move towards each other by the process called orogenic movement. अब इसमें होता क्या है कि एक प्लेट है, एक प्लेट हमारी ये है, तो दोनों आगे को मिलेंगी, कन्वर्ज होंगी, तो जो अब ये माउंटेन बनेगा ये अरावली माउंटेन्स होते हैं या फोल्ड माउंटेन्स इन्हें बोला जाता है, right. Aravalli date back to million of years where pre Indian subcontinent collided with mainland Eurasian plate. अब अरावली कब की बनी है? जब हमारी पहले इंडिया भी नहीं था, प्री इंडियन सब कॉन्टिनेंट आपको पता होगा सबसे पहले इंडिया यहाँ पर नहीं था, इंडिया ये अफ्रीका के वहाँ पर था, तो ये मूव करते करते आया हुआ है ये, ठीक है। तो आपको ये पता होगा यूरेशियन प्लेट से टकराया हमारा भारत, राइट। और अरावली तब का बना है जब यूरेशियन प्लेट से टकराया, ठीक है। तो यहाँ से अरावली के बारे में आपने पूरा कंप्लीट जान लिया है, ज्योग्राफी के बेसिस पर भी, भी और कब अरावली बने थे, फोल्ड माउंटेन्स हैं, कन्वर्जेंट प्लेट से बने हैं। Released Manipur journalist to move Supreme Court against NSA. एक जर्नलिस्ट को सबसे पहले पकड़ा गया था, फिर उसको रिलीज कर दिया गया और वो सुप्रीम कोर्ट के पास चले गए, बोले कि नेशनल सिक्योरिटी एक्ट जो है बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहा है। अब एनएसए है क्या? बहुत सारे लोगों को, जर्नलिस्ट को अरेस्ट भी किया जाता है एनएसए के अंदर। एनएसए का एक एक्ट लाना पड़ा था 1980, करीबन करीबन इमरजेंसी के बाद। पास्ट कपल ऑफ डेज में इंदौर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में आपने देखने को मिला होगा कि आपको क्या है, हेल्थ केयर वर्कर्स गए वहाँ पर, उनके ऊपर पत्थर बरसाने लगे, तो ये एनएसए के अंदर उनको अरेस्ट किया गया। एनएसए क्या है? एक प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है। एनएसए बहुत सिंपल सा है कि मतलब कोई मतलब जुर्म होने से पहले उसको रोकना एनएसए है। मतलब किसी में भी सस्पेक्ट होगा, हम एनएसए के अंदर जैसे हेल्थ वर्कर के ऊपर पत्थर बरसा रहे थे, तो हो सकता है हम ये मान लें कि अगले दिन वो क्या कर सकते हैं, वही पत्थर जो बरसा रहे हैं वो चाकू छुरी भी फेंक दें, मर्डर कर दें किसी का, तो उससे पहले ही मर्डर करने से पहले उनको अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो तभी इसको बोलता है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ, मतलब जुर्म होने से पहले ही सस्पेक्ट के बेसिस पर उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, ठीक है। बट इसका मिसयूज भी किया जाता है, ओके। अब एक तो कानून के बेसिस पर है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ, एक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी मेंशन है preventive detention law. Article 22 clause 3 clause B constitution also allow the preventive detention and restriction on the personal liberty for reason of state security and public order, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर याद रखना। अब आपको थोड़ा सा ये जानना है कि एक तो कानून के बेसिस पर है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ एनएसए, एक है कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पर आर्टिकल 22, ठीक है।
अब यहाँ पर सबसे पहले एनएसए के बारे में जान लेते हैं। NSA empower the centre और state government to detain a person to prevent him from acting in any manner prejudicial to national security. मतलब एनएसए एम्पावर करता है केंद्र सरकार और राज्य सरकार को कि कोई पर्सन अगर ऐसा कर सकता है तो उसको पहले डिटेन कर लो। पीरियड कब कब है? मैक्सिमम पीरियड है डिटेन का बारह महीने, but term can be extended if the government find fresh evidences. कोई बेसिक राइट नहीं है detain, including the right to be inform the reason for arrest. किसी को एनएसए के अंदर ये प्रीलिम्स में पूछा जाता है क्या कोई बेसिक राइट है उसको बताने के लिए कि क्यों अरेस्ट किया, नहीं, आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा बस, ठीक है। बट यहाँ पर पर्सन को 24 घंटे के अंदर कोर्ट में ले जाया जाएगा, ठीक है। आर्टिकल 22, अब ये तो था एनएसए के बारे में, अब हमारे संविधान में भी है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ। तो article 22 constitution says arrested person can not be denied the right to consult and to be defended by legal practitioner of his choice. Under the NSA the arrested person not entitled to aid of any legal practitioner. अब थोड़ा सा डिफरेंस है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है कि अगर किसी पर्सन को प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंदर अरेस्ट किया जाता है तो वो अपना वकील हायर कर सकता है, बट किसी को एनएसए के अंदर, दोनों ही प्रिवेंटिव डिटेंशन है, बट एक संविधान में लिखा गया है, एक कानून बनाया गया है, तो यहाँ पर लीगल प्रैक्टिशनर उसको नहीं मिलेगा एनएसए में, ठीक है। एनएसए का बहुत बार एक्सपर्ट क्रिटिसाइज भी करते हैं कि बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया जाता है बट कोई रिकॉर्ड नहीं है, बहुत सारे लोगों का तो दर्ज ही नहीं किया जाता है, एफआईआर भी दर्ज नहीं होती है, right. Government sometimes use the NSA as the extra judicial power की तरह इसका यूज़ करती है, राइट। नाउ अपने यहाँ पर UPSC जनरल स्टडीज़ पेपर 3 के लिए आप यूज़ कर सकते हो एग्रीकल्चर की, किसानों को, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर को कैसे हेल्प कर सकते हो। राजस्थान ने अभी फ्री रेंटल स्कीम चलाई थी, फार्म टूल्स ए सक्सेस, मतलब एक स्कीम ऐसी चलाई कांग्रेस गवर्नमेंट राजस्थान में, गवर्नमेंट से कोई मतलब नहीं है, राजस्थान में एक स्कीम चली थी जिसमें एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स को, जो टूल्स को हैं जैसे ट्रैक्टर को, सीड सोइंग मशीन को रेंट फ्री, मतलब फ्री में दे रहे थे स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स को, और वो उसका यूज़ करके अच्छा भी अर्न कर रहे थे। 27,300 फार्मर को अक्रॉस स्टेट राजस्थान में बेनिफिट हुआ है। 1.03 lakh hours of cooperation during the COVID nineteen pandemic अप्रैल से जुलाई लास्ट ईयर में। तो ऐसा हर एक स्टेट को करना चाहिए और आपको ये अपनी एग्जाम्पल वाली बुक में नोट करना चाहिए। कैसे नोट करोगे? बहुत सिंपल है। सबसे पहले न्यूज़ लिखोगे, चलो सबसे पहले टैग लिख देना कि अगर कौन सा टैग आया तो आपको ये याद आना चाहिए। मैं कहूँगा टैग में एग्रीकल्चर और कॉमा फार्मर्स, बस। अब कभी भी फार्मर और एग्रीकल्चर की बात आई तो आपको राजस्थान का ये एग्जाम्पल याद आना चाहिए और डायरेक्टली इससे मार्क्स आपके बढ़ जाएंगे, राइट। चलिए यहाँ पर अभी महाराष्ट्र की सरकार ने अनाउंस किया है कि हम क्लाइमेट जो ग्रुप है ई वी हंड्रेड क्लाइमेट ग्रुप का एक ई वी हंड्रेड कैंपेन है इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड, उसको हम ज्वाइन करेंगे। महाराष्ट्र की इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी ये अभी एम कर रही है कि 25 परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन हम लास्ट माइल डिलीवरी 2025 तक कर देंगे, मतलब ऐसे वाहन रोड में खड़ा कर देंगे 2025 तक, ठीक है। और 25 प्रतिशत मतलब 25 प्रतिशत गाड़ियाँ 2025 तक जो होंगी वो इलेक्ट्रिक व्हीकल होंगी, राइट। पर हमें यहाँ पर ये जानना है कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल हंड्रेड कैंपेन है क्या। बहुत ज़्यादा यूनिक हम यहाँ पर न्यूज़ कर रहे हैं। E V hundred, E V hundred एक ग्लोबल इनिशिएटिव है, ऐसा नहीं कि इंडिया का है। Bringing together forward looking companies committed to accelerating the transition to electric vehicles, मतलब ऐसी कंपनी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने में लगी हुई हैं। पाँच मिलियन व्हीकल्स बोला गया है कि 2030 तक हम जानेंगे। इसके टारगेट कभी भी पूछे जाते हैं। ई वी हंड्रेड कैंपेन क्या है आपसे बोला जाएगा। Over hundred of the world leading companies are making commitment across over eighty market to transition their fleets to electric vehicle. अब यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल हंड्रेड एक ऐसा कैंपेन है जहाँ पर जो कंपनीज मिल के आ रही हैं, बोल रही हैं कि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाएंगे। करीबन करीबन एक लाख सत्तर हज़ार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स डिप्लॉय भी हो चुके हैं। Through their investment decision as well as their impact on staff and customer world wide business can play major role in driving the transition to electric vehicles. By taking the lead in their own operation, E V hundred members demonstrate the rapidly growing case for going electric. Global initiative है कंपनीज का, ऐसी कंपनी जो कारें बना रही हैं, जो बाइकें बना रही हैं, ऐसी बोला जा रहा है कि हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल वाली बनाएंगे। और आने वाले कुछ 20 से 25 साल के बाद देखना आपको जो पेट्रोल और डीजल ये बहुत कम हो जाएंगे, और सोचो देश का कितना ज़्यादा जो पैसा है वो बचेगा, सबसे बड़ी बात है। बट वही पैसा अभी हमने इन्वेस्ट करना चाहिए किसमें, इलेक्ट्रिक व्हीकल के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में। किसी ने सबसे पहले खरीदी इलेक्ट्रिक व्हीकल, मतलब रिमोट एरियाज़ में तो खरीद ही नहीं सकते, यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं होगा, यहाँ तो पेट्रोल और डीजल ही चलेगा कुछ इलेक्ट्रिक व्हीकल अच्छे से आने के बाद भी, ठीक है। नाउ अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल की। Ganga might have stood witness to many. अब यहाँ पर बात क्या की जा रही है कि माइक्रो प्लास्टिक पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अगला यूपीएससी मेंस क्वेश्चन अगर माइक्रो प्लास्टिक में पूछा जाए तो कोई आश्चर्य वाली बात नहीं होगी, क्योंकि माइक्रो प्लास्टिक बहुत बड़ा इश्यू है। यहाँ पर sea waste, solid waste, industrial effluent, दूसरे पॉल्यूटेंट्स जो हैं नदी पर फेंके जाते हैं। माइक्रोप्लास्टिक आपको हायर कंसंट्रेशन वाराणसी, कानपुर, हरिद्वार में देखने को मिलेंगे, जिसमें प्लास्टिक के फिलामेंट, फाइबर्स, फ्रेगमेंट, दो प्लेसेस माइक्रोबीड्स हैं। माइक्रोबीड्स आपको कॉलगेट में भी देखने को मिल जाएंगे। तो ये एक्वाटिक एनिमल्स के लिए बहुत ज़्यादा वर्स रहते हैं, ये आपसे पूछा जाता है कभी-कभी। बहुत ज़्यादा पाँच millimetre in the country's holiest river call into question the progress of two high priority well funded mission, Swachh Bharat mission, ये नेशनल नमामि गंगे प्लान, इन सबको क्वेश्चन हम उठा सकते हैं कि अगर माइक्रो प्लास्टिक इतना बढ़ रहा है तो ये स्वच्छ भारत मिशन या नमामि गंगे एक्शन प्लान कर क्या रहा है, राइट। ये सब चीज़ें हम देख सकते हैं। ऑफिशियल डाटा तो ये बोलता है कि 97 गंगा टाउन्स ऐसे हैं जिसमें से 750 million litre of untreated sewage a day into the river. एक दिन में 750 मिलियन लीटर सीवेज बह जाता है गंगा नदी में, सोचो। इसके चलते हुए इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट गुरुदास अग्रवाल जी 2018 में उनकी डेथ हो गई। उन्होंने फास्ट किया था प्रोटेस्ट जताने के लिए। And later Mister Modi did not change the situation. Micro plastic आपको धीरे धीरे सिर्फ गंगा नदी में नहीं, Mount Everest, Arctic snow, glaciers, French, Mariana Trench, ये यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मरियाना ट्रेंच अगर बात करूँ, जैसे ऊपर माउंट एवरेस्ट है तो समुद्र के नीचे कौन से वो हैं, डीप ट्रेंचेज, मरियाना ट्रेंच। तो आपको ये बताना है अटलांटिक ओशन में है या पैसिफिक ओशियन में है, ठीक है। बाद में हमने प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल भी करे, बट उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं किया, राइट। तो at the end plastic waste around the world threatening the food web, aquatic animals के लिए भी जो है थ्रेट है। तो माइक्रो प्लास्टिक आज का सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा है, माइक्रो प्लास्टिक। नाउ सबसे पहले बात कर लेते हैं माइक्रो प्लास्टिक की। माइक्रो प्लास्टिक स्मॉल प्लास्टिक पीसेज हैं जिसका साइज पाँच मिलीमीटर से भी कम है। इसमें माइक्रोबीड्स होते हैं जैसे solid plastic particle less than one millimetre in their largest dimension. Cosmetic, personal care product, industrial scrubber में ये देखने को मिलते हैं आपको। Apart from cosmetic and personal care product, ये टूथपेस्ट में भी माइक्रोबीड्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये इनको अच्छे से रिसाइकिल भी नहीं कर पाते हैं। तो microplastic damage aquatic creature including turtles, birds, digestive tract को ब्लॉक कर सकते हैं, alter feeding behaviour, right. Deep sea में भी देखने को मिलते हैं, lowest layer in the ocean existing below the thermocline and above sea bed, one thousand fathoms. Fathometer क्या होता है? फैदोमीटर आपसे पूछा जा सकता है डेप्थ ऑफ सी के लिए, right. Fathom is a unit of length equal to 1.8 metre या 6 फीट आप कह सकते हो। नाउ अब समुद्र के नीचे एक रीजन होता है थर्मोक्लाइन। अब थर्मोक्लाइन एक ऐसा रीजन है जहां पर अचानक से टेम्परेचर रैपिड चेंज होता है, तो यहाँ पर भी आपको माइक्रो प्लास्टिक और माइक्रो बीट्स देखने को मिलते हैं। बस इनका याद रखना, माइक्रो प्लास्टिक 5 मिलीमीटर से कम, माइक्रोबीड्स 1 मिलीमीटर से कम।
नाउ हमारा यहाँ पर ब्रेग्जिट हुआ था, तो आपको ये बताना है कि क्या यूरोपियन यूनियन का पार्ट स्विट्ज़रलैंड है या नहीं। तो अभी यहाँ पर उनकी जो देखिए यूके का पार्ट नॉर्दर्न आयरलैंड है। अब यहाँ पर नॉर्दर्न आयरलैंड के कुछ लोग सपोर्ट करते हैं जो ब्रिटेन ने स्टैंडर्ड दिए थे, ब्रिटिश के जो ब्रेग्जिट हुआ था वो मानते हैं, और कुछ लोग यूरोपियन यूनियन को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, ब्रिटेन को सबसे ज़्यादा लॉस हो रहा है ट्रेड में, ठीक है, जो मूवमेंट हो रहा है ट्रेड का, ट्रक्स का, तो इस पर जो है सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर यही है कि नॉर्दर्न आयरलैंड जो है, कुछ लोग, मैंने बोला कि ब्रिटिश जो है उनको सपोर्ट करते हैं, ब्रेग्जिट को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ लोग यूरोपियन यूनियन को सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर ट्रेड में बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं। बट क्या ऐसे क्वेश्चन, मुद्दा ये है सबसे बड़ा कि क्या ऐसे क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली UPSC मेंस में पूछे जाते हैं? बिल्कुल भी नहीं। बस सिर्फ ये आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कुछ कुछ फैक्ट ब्रेग्जिट के से रिलेटेड। ब्रेग्जिट हुआ कब था और सबसे पहले यूरोपियन यूनियन से जो ब्रिटेन एग्जिट हुआ है, मतलब ब्रिटेन अलग हो गया है, क्यों अलग हुआ है आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एक, एक नेशनल्स के उनकी अलग प्राइड की बात उन्होंने की। दूसरा ट्रेड में, क्योंकि यूरोपियन यूनियन के सभी जो है उनको ब्रिटेन में लॉस हो रहा था, दूसरा उन्होंने ये बोला। तीसरा मैं बात करूंगा सिंगापुर जो है यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। चलिए दूसरा है यहाँ पर एक सीरो सर्वे टेम्पलेट कैसे अहमदाबाद ने किया, बहुत सारे सैंपल्स किए, 81% एंटीबॉडीज़, तो लोग हर्ड इम्यूनिटी अब डेवलप कर रहे हैं। आ, बाकी पॉलिसी मेकिंग में भी ये हेल्प करेगा। बस इतना ही था, और ऐसे बहुत सारे आर्टिकल आपको मिल जाएंगे डेली के बेसिस पर, ये आपको इग्नोर करने हैं। बट आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल है वो ये है, empowering nature with biocentric jurisprudence. अब क्या है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है, हार्डली 200 से, सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था। हम बात कर रहे थे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की, इंडेंजर्ड स्पीसीज है, 200 से भी कम बची हैं। अब यहाँ पर देखो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जो फ्रंटल विजन है बहुत ज़्यादा कम है, तो यहाँ पर आगे तार लग जाते हैं, तो तार से पूरा उनको पता नहीं चलता, आगे इलेक्ट्रिक वायर्स हैं, टच होके मर जाती हैं। राजस्थान और गुजरात ने एक अच्छा यहाँ पर कदम लिया है, बर्ड डाइवर्टर यहाँ पर इंस्टॉल किए हैं, जिससे कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है उसकी जान बच सके। अब lack frontal vision due to which they can not detect the power lines ahead of them from as they have heavy birds. इतनी भारी बर्ड होती हैं तो वो अचानक से मुड़ भी नहीं पाती है क्लोज डिस्टेंस के बीच पे। ओके, तो यहाँ पर हमारी दो थ्योरी हैं। एक होता है, एक थ्योरी है हमारी बायोसेंट्रिक, मतलब बायोसेंट्रिक वो थ्योरी है जो, जो कि हमें ऊपर रखनी चाहिए हमेशा, बट हम क्या ऊपर रखते हैं हमेशा, एंथ्रोपोसेंट्रिज्म, ये थ्योरी ऊपर रखते हैं। ये प्रिंसिपल क्या कहता है, बहुत सिंपल है। ये प्रिंसिपल आर्ग्यू ये करता है कि जितनी भी स्पीसीज हैं अर्थ में, उनमें से ह्यूमन जो है मोस्ट सिग्निफिकेंट है और वो सभी रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करेगा अपने फ़ायदे के लिए। तो हम क्या सोचते हैं अभी एंथ्रोपोसेंट्रिज्म, इस थ्योरी को हमें भूल के बायोसेंट्रिज्म की थ्योरी को याद करना चाहिए। बायोसेंट्रिज्म मतलब सभी species equally distribute, equally exploit करेंगी, इक्वली यूज़ करेंगी नेचुरल रिसोर्सेज का। 1973 में कुछ ऐसा ही हुआ। स्नेल डार्टर है, स्नेल डार्टर एक स्पीसीज है मछली की, फिश की एक स्पीसीज है। 1973 में university of Tennessee bio biologist David Antier, अब उन्होंने देखा कि इनकी इंडेंजर्ड है, बहुत कम प्रजाति बच चुकी है। तो अब हुआ क्या, तो बट स्नेल डार्टर के यहाँ पर एक रिजर्वायर बनाया जा रहा था, टेलिकोज रिजर्वायर प्रोजेक्ट, ठीक है। बट उसके चलते हुए ये देखने को मिला टेलिकोज रिजर्वायर प्रोजेक्ट की वजह से स्नेल डार्टर को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ रहा था। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अब यहाँ पर टेलिकोज रिजर्वायर प्रोजेक्ट नहीं बनेगा। बट हुआ क्या, वहाँ की जो पार्टी है, वहाँ की जो सरकार है, वो एक कानून लाती है, बोलती है कि स्नेल डार्टर को स्टैचुरी प्रोटेक्शन से ही हम हटा देंगे। सोचो ऐसा कानून लेके आई। अब प्रोजेक्ट तो चला और जो सफ़र किया उसने, किसने किया, अपना स्नेल डार्टर ने। तो यहाँ पर पूरा यही बताया जा रहा है कि ऐसा किसके साथ ना हो, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के साथ ना हो। तो एट द एंड हम ये कहेंगे कि right of nature, right of nature laws मतलब क्या होता है राइट ऑफ नेचर लॉज, अभी बताता हूँ, बट सबसे पहले ये जान लो बायोसेंट्रिक वन। सितंबर 2008 में इक्वाडोर सबसे पहली कंट्री बनी थी जिसने राइट ऑफ नेचर अपने संविधान में इंस्टीट्यूट किया गया था। सॉरी फॉर द पॉज, अब यहाँ पर यार मैं इसको वो हटा देता हूँ। 2008 में इक्वाडोर पहली कंट्री बनी थी जिसने राइट ऑफ नेचर अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया गया था। मतलब नेचर का भी क्या होगा, अपना खुद का राइट होगा, तो आप ऐसे ही एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते हो। बोलीविया ने फिर ज्वाइन किया, ओके। फिर at first the laws empower people in community to step into the shoes of the mountain stream forest ecosystem and advocate for the right of those local communities. यहाँ पर एक ऐसे कानून बनाने चाहिए, अगर कॉन्स्टिट्यूशन में right of the nature include किया गया है तो कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे होंगे कि लोकल कम्युनिटी को वो प्रोटेक्ट करेंगे, राइट। तो यहाँ पर है, तो इससे हम पढ़ लेते हैं great Indian bustard. G I B great Indian bustard, critically endangered great Indian bustard है, likely to be included in the global list of top ten migratory species में इंक्लूड होती है। बर्ड के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड है, endemic to Indian subcontinent, primarily terrestrial bird है। आ, ये एक दो साल में वन एग जो है ले करती है and the success rate of these eggs is sixty to seventy percent. This rate has been reduced forty to fifty percent due to predators, fox और डॉग्स। एक सौ पचास इंडिविजुअल्स सिर्फ इंडिया में बचे हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के। फ्रंटल विजन बहुत ज़्यादा पुअर होता है, देखिए, जो मैं हमेशा यूज़ करता हूँ इसमें। Maximum number of G I B are found in the Jaisalmer, तभी तो राजस्थान में ऐसा बर्ड डाइवर्टर लगाए हुए हैं।
प्रोटेक्टेड एरियाज इसके लिए कौन कौन से हैं? National park sanctuary Rajasthan, Rollapadu wildlife sanctuary Andhra Pradesh, Kerala wildlife sanctuary Madhya Pradesh. Threat क्या है? कॉलेजन, ये सबसे बड़ा थ्रेट है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का। तो मैंने वो पूरा आर्टिकल को समराइज करके यहाँ पर लिख दिया। Collision, electrocution with power transmission, irrigation, farming technology, mining, wind turbine, solar farms, plantation of exotic shrubs. The government and recently released 33 crore to project title habitat improvement and conservation breeding of great Indian bustard. तो आप ये चीज़ याद रखना कि 33 करोड़ रुपए सरकार ने अभी इसके लिए शुरू किए हैं। आयुष्मान की लिस्ट में थ्रेटेंड इंडेंजर्ड है, राइट। तो ये हमने देख लिया है। अब बात करते हैं वर्ल्ड लेवल की न्यूज़। शी जिनपिंग पहले ऐसे चाइना के प्रेसिडेंट बने हैं जो तिब्बत रीजन में गए और नई रेलवे लाइन आई है तो उसको इनॉग्रेट करने गए हैं, और जो कि अरुणाचल प्रदेश से सिर्फ 20 किलोमीटर दूर है। तो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए भी स्ट्रेटेजिक हो सकता है, right. For peace deal Taliban says Afghanistan president must go. Peace deal के लिए तालिबान और अफगानिस्तान के uh, अशरफ गनी अभी वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, दोनों को ही मिलकर काम करना पड़ेगा। चाइना ने इम्पोज किया सैंक्शन बहुत सारे यूएस सिटीजन में, और बहुत सारे यूएस सिटीजन भी चाइना पे इम्पोज कर देते हैं ऐसे सैंक्शंस, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो नाउ आप लोग भी कहेंगे कितने ज़्यादा कॉल आ रहे हैं, पर यहाँ पर एक चीज़ बची है, AGR, adjusted gross revenue. Adjusted gross revenue क्या होता है कि जो हमारे डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, यानी कि भारत सरकार है, रिलायंस, जियो, एयरटेल, इन सब से क्या होती है जो है उनके टेलीकॉम और नॉन टेलीकॉम सेक्टर से जितना भी पैसा जनरेट हुआ उसमें से कुछ लाइसेंसिंग फीस लेती है, तो उसे एजीआर कहते हैं। तो कंपनीज़ का कहना है कि आप सरकार से कि आप टेलीकॉम से जितने भी टेलीकॉम से हम रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं आप उससे एजीआर लीजिए, आप नॉन टेलीकॉम से मत लीजिए। जैसे मुकेश अंबानी क्या करेगा, टेलीकॉम से आपने रिचार्ज करवाया, ये सब बैंक में डिपॉजिट कर दिया, तो उससे इंटरेस्ट मिलेगा, तो सरकार उस पर भी एजीआर लेती है। तो इस पर भी बहुत सारी जो कंपनीज हैं भड़की हुई हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, बाकी आपके कुछ कमेंट देख लेते हैं। नाउ क्या, गुड मॉर्निंग सोनिया। जाहिर अब्बास जी कहते हैं कि sir farm laws repeat mainly three essential commodity act, why farmer oppose it. देखिए एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में क्या है कि अब क्या होगा कि स्टोरेज का कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब मुकेश अंबानी कितने भी एसेंशियल जितने भी कमोडिटीज़ हैं अभी उनको हटा दिया गया है, स्टोरेज कितना भी कर सकती हैं। फार्म लॉज में ये लिखा गया है कि टाइम आने पर गवर्नमेंट बताएगी कि एसेंशियल कमोडिटी क्या है। Thank you sir. Education minister Dharmendra Pradhan, Jyot Kaur. Sir legislative assembly का हेड कौन होता है? मीन्स जो सभी को सभी को एमएलए को जज करता है। देखिए लेजिस्लेटिव असेंबली के कोई ऐसे हेड नहीं होते, जनरली पार्टीज़ के हेड होते हैं, ठीक है। पार्टीज़ के क्या होते हैं, हेड होते हैं, राइट, ये चीज़ याद रखना।
Ramandeep Kaur, very nice sir ji, thank you Shivam sir. एक वीडियो मंथली बेसिस पर बनाइए कि कौन से टॉपिक सिर्फ प्रीलिम्स में आएंगे और कौन से मेंस, और मैप भी करवाइए वीकली बेसिस पर एक वीडियो। ओके कविता, इस पर हम देखते हैं, right sir. After watching your analysis is it mandatory to read? नहीं, देखिए प्रीति सारवान, हाँ विजन आईएएस तो आपको पढ़नी पड़ेगी, न्यूज़पेपर को रीड नहीं करना पड़ेगा। If yes then magazine cover only few important question, then what to do. Vision IAS आपको करना पड़ेगा क्योंकि हम सिर्फ the Hindu newspaper पढ़ते हैं, हम हिंदू पढ़ रहे हैं। विजन आईएएस इंडियन एक्सप्रेस भी करेगा, जो योजना कुरुक्षेत्र है वो भी करेगा, तो मैगजीन पढ़नी पड़ेगी। एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान सर, जब कॉन्स्टिट्यूशन में आप आ, सर जब कॉन्स्टिट्यूशन में फेडरल गवर्नमेंट है तो ये हमारी कंट्री में ये सब इतना वायलेट क्यों कर रहे हैं स्टेट, बिकॉज सेंट्रल तो अपनी ही है, मर्जी जारी है। There are recently two state if we are first Mamata Banerjee के, इसमें भी सेंटर ने फेडरल स्ट्रक्चर को, देखिए फेडरल स्ट्रक्चर वायलेट हो रहा है तो इसका मतलब ये आप ऐसे इसके पीछे रीजन मत जानिए, आप ये समझिए कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। ये चीज़ें तो होंगे ना, वॉयलेशन तो होगा ही होगा, इसका मतलब ये नहीं है कि फेडरल स्ट्रक्चर है तो कहीं वॉयलेशन होगा ही नहीं होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मनमानी करेगी, अपने कानून बनाएगी। आपको एज एन आईएएस एस्पिरेंट ये सोचना है कि मैं ये रोकूंगा कैसे, आपको सॉल्यूशन ढूंढने हैं, आप उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है, कि वॉयलेट हो रहा है फेडरल स्ट्रक्चर है। आपको, आपको अपना ऐसा माइंड परसेप्शन बनाना है कि सॉल्यूशन कैसे मिलेंगे इसके। हाँ ये वॉयलेट हो रहा है, ठीक है, लोग तो वॉयलेशन करेंगे ही करेंगे, आपको यहाँ पर देखना है। आप जब आईएएस ऑफिसर बन जाओगे तो अगल अलग अलग एमएलए, अलग अलग पॉलिटिशियन वॉयलेट करेंगे करेंगे। आपको आपका जो माइंड होता है प्रॉब्लम सॉल्यूशन सेंट्रिक होना चाहिए, ना कि प्रॉब्लम सेंट्रिक, जैसा आज हमने पढ़ा, ठीक है, वो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म वाला। ओके, चलिए आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.